Um.
Hello dear students, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is ANJO and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं। इस video lecture में हम लोग जानेंगे कि Benzyl Carbocation और सब्स्टिट्यूटेड Benzyl Carbocation में स्टेबिलिटी को किस तरह से डिसाइड किया जाता है। प्रीवियस video lecture में हमने carbocation क्या होता है और carbocation में किन किन पैरामीटर से स्टेबिलिटी को डिसाइड किया जा सकता है, इसके बारे में डिटेल में स्टडी की थी। और आज इस video lecture में हम लोग Benzyl Carbocation पर फोकस करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये है कि ये Benzyl Carbocation होता क्या है। किसी भी बेंजीन में उसके आगे वाले कार्बन को हम बेंजाइलिक कार्बन कहते हैं। अगर बेंजाइलिक कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट हो तो ऐसे carbocation को Benzyl Carbocation कहते हैं। और प्रीवियस video lectures में हमने ये भी देखा है कि ऐसे carbocation में ये जो पॉजिटिव चार्ज होता है ये बेंजीन के डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में होता है, क्योंकि ये दोनों आपस में सिंगल बॉन्ड से सेपरेटेड रहते हैं, इसलिए इसमें बेंजीन अपना प्लस एम इफेक्ट शो कर सकता है और इस कारण से बेंजीन के इलेक्ट्रॉन इधर मूव करते हैं और बेंजीन की ऑर्थो पोजीशन पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो जाती है। अब बनने वाला ये पॉजिटिव चार्ज बेंजीन के इस बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में रहता है, तो इससे कुछ और आरएस स्ट्रक्चर्स को हम ड्रॉ कर सकते हैं। इस Benzyl Carbocation का पॉजिटिव चार्ज बेंजीन में टोटल तीन जगह पे माइग्रेट करता है। दो तो वो ऑर्थो जगह पे माइग्रेट करता है और एक पैरा जगह पे माइग्रेट करता है, यानी इसका पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करता है, इसलिए ऐसे पॉजिटिव चार्ज को हम डीलोकलाइज पॉजिटिव चार्ज कह सकते हैं। चूंकि इनकी आरएस में बेंजीन में पॉजिटिव चार्ज माइग्रेट करता है, इसलिए बेंजीन में इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी होती है वो डिक्रीज हो जाती है और Benzyl Carbocation की स्टेबिलिटी इस बात पर डिसाइड होती है कि रेजोनेंस के दौरान बनने वाला ये पॉजिटिव चार्ज स्टेबलाइज होता है या फिर डिस्टेबलाइज होता है। चूंकि carbocation में टोटल इलेक्ट्रॉन सिक्स होते हैं, इसलिए carbocation एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट इंटरमीडिएट होता है और इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है। मान लीजिए किसी भी Benzyl Carbocation पर हम कोई ग्रुप जी लगा देते हैं, तो ऐसा Benzyl Carbocation अब सब्स्टिट्यूटेड Benzyl Carbocation कहलाता है। यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि इसमें जो जी ग्रुप है वो इस गोले में लगा रखा है। इसका मतलब ये है कि ये जी ग्रुप इसकी ऑर्थो, मेटा और पैरा किसी भी पोजीशन पर हम एज्यूम कर सकते हैं। अब इस सब्स्टिट्यूटेड Benzyl Carbocation में जी की जगह पर कोई भी ग्रुप रखा जा सकता है। जी पे रखे हुए ग्रुप को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। कैटेगरी फर्स्ट में जी में ऐसे ग्रुप होंगे जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होंगे और ऐसे ग्रुप हमेशा प्लस आई, प्लस एच और प्लस एम के थ्रू इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे। चूंकि प्लस एम इफेक्ट डोमिनेंट होता है और प्लस आई इफेक्ट इस कैटेगरी का सबसे पुअर इफेक्ट होता है और ये तीनों ही ग्रुप्स जो होंगे या तीनों ही जो इफेक्ट होंगे वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट होंगे, और जैसे ही ये इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे इस carbocation की डेफिशिएंसी खत्म हो जाएगी या कम हो जाएगी, इस कारण से इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। चूंकि इसमें प्लस एम इफेक्ट ज्यादा डोमिनेंट है, इसलिए इस carbocation में अगर कोई जी ऐसा रखा जो प्लस एम के थ्रू इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो ऐसा carbocation ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। और मान लो यहाँ पर हमने आई रखा जो इंडक्टिव इफेक्ट के थ्रू अपना इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, ऐसी कंडीशन में प्लस एम और प्लस के रिस्पेक्ट में उसकी स्टेबिलिटी कम होगी। इसी तरह से जी की वैल्यू में सेकेंड कैटेगरी में हम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रख सकते हैं। ऐसे ग्रुप carbocation से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करते हैं। चूंकि carbocation पहले इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और अगर उसमें से और इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लिया जाएगा तो इसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। जितने भी माइनस वाले इफेक्ट है जैसे माइनस आई, माइनस एम, ये सभी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट होते हैं। चूंकि माइनस एम ज्यादा डोमिनेंट होता है इसलिए इसमें से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा, इस पर ज्यादा डेफिशिएंसी इंक्रीज कर देगा और इस कारण से उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा डिक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब ये है इन दोनों इफेक्ट में से माइनस एम इफेक्ट ज्यादा नुकसान पहुंचाता है जबकि माइनस आई इफेक्ट कम नुकसान पहुंचाता है, इसीलिए इन दोनों में से माइनस आई वाला ज्यादा स्टेबल होगा। नंबर वन, अगर मान लीजिए जी ग्रुप हमारे पास कोई ऐसा ग्रुप है जो माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट शो करते हैं, जैसे nitro group, aldehydic group, ketonic group, carboxylic group. Example number one, यहाँ पे हमारे पास चार तरह के carbocation दिए गए हैं और जो डी नंबर का carbocation है उसमें खास बात यह है कि उसमें नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, जबकि ए से सी तक में नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट है और इसकी पोजीशन डिफरेंट है। अगर हम नाइट्रो ग्रुप की बात करें तो नाइट्रो ग्रुप में दो तरह के इफेक्ट होते हैं, एक इसमें माइनस आई होता है और एक इसमें माइनस एम होता है, और इसका minus M effect minus I पे डोमिनेट होता है। चूंकि माइनस इफेक्ट हमेशा इलेक्ट्रॉन को विड्रोल करते हैं, चाहे वो माइनस आई हो या माइनस एम हो, नाइट्रो ग्रुप carbocation में से इलेक्ट्रॉन को विड्रोल करेगा, इस कारण से ये तीनों carbocation की स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। जबकि डी में किसी भी तरह का नाइट्रो ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, इसलिए इन चारों में डी की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी। अब बात करते हैं इन तीनों में, इन तीनों को आपस में डिस्टिंग्विश करने के लिए हमको माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट चेक करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले अगर माइनस आई की बात करें तो minus I effect carbocation A में भी होगा, बी में भी होगा और सी में भी होगा। चूंकि इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है और इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो ए में माइनस आई सबसे ज्यादा होगा, बी में माइनस आई कम हो जाएगा और सी में माइनस आई और कम हो जाएगा। इसी तरह इन तीनों के रिस्पेक्ट में माइनस एम को कंसिडर करते हैं। अगर माइनस एम की बात करें तो carbocation ए में माइनस एम इफेक्ट एप्लीकेबल होगा, बी में एप्लीकेबल नहीं होगा, सी में एप्लीकेबल होगा, डी में ये ग्रुप ही प्रेजेंट नहीं है तो उसमें ये इफेक्ट एब्सेंट होगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो बी carbocation है उसमें नाइट्रो ग्रुप होने के बावजूद भी इसमें माइनस एम इफेक्ट वर्क नहीं करता। मैं यहाँ पे होप करके चल रहा हूँ कि इस चैनल ने जो मेसोमेरिक इफेक्ट के वीडियो अपलोड करे थे वो आपने अच्छे से देखे होंगे, क्योंकि वहां पे हमने ये एक्सप्लेन किया था कोई भी दो ग्रुप जब एक दूसरे की मेटा पोजीशन पर होते हैं तो एक दूसरे को मेसोमेरिक इफेक्ट से इफेक्टेड नहीं कर पाते। अभी हमने इस video lecture में देखा था कि ये पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज होता है और बेंजीन में दोनों ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर माइग्रेट करता है। अगर बी नंबर के carbocation को देखें तो इस नाइट्रो ग्रुप के एडजेसेंट वाले कार्बन पर यह पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट ही नहीं होता, जबकि नाइट्रो ग्रुप के एडजेसेंट वाले कार्बन पे ये ए में और सी में दोनों में प्रेजेंट होता है। इसलिए ए और सी के केस में ये नाइट्रो ग्रुप अपने माइनस एम को ऑपरेट करता है और इस carbocation से इलेक्ट्रॉन को बहुत ज्यादा विड्रॉल कर लेता है। चूंकि बी के केस में नाइट्रो ग्रुप के एडजेसेंट वाले कार्बन पर ये पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट नहीं है, यानी कि ये पॉजिटिव चार्ज इस नाइट्रो ग्रुप के साथ कंजुगेशन में ना होने के कारण ये नाइट्रो ग्रुप अपना माइनस एम इफेक्ट ऑपरेट नहीं कर पाता, या हम ऐसा कह लें ये नाइट्रो ग्रुप इस पॉजिटिव चार्ज को केवल माइनस आई के थ्रू ही नुकसान पहुंचाता है। अब अगर इन चारों carbocation की स्टेबिलिटी की बात की जाए तो जैसा अभी हमने डिस्कस किया था, इसमें डी carbocation सबसे ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि उसमें नाइट्रो ग्रुप एब्सेंट है, उसमें माइनस आई या माइनस एम के थ्रू नुकसान नहीं होगा। इसके बाद इसमें बी नंबर का carbocation ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि इसमें केवल माइनस आई से नुकसान हो रहा है। अब ए और सी में दो दो इफेक्ट नुकसान कर रहे हैं, माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट प्रेजेंट है, तो ऐसी कंडीशन में हमको इनका डोमिनेंट इफेक्ट सबसे पहले कंसिडर करना है। जैसे यहाँ पे माइनस एम इफेक्ट जो है दोनों में प्रेजेंट होता है, और प्रीवियस video lecture में हमने ये भी देखा है कि मेसोमेरिक इफेक्ट कभी भी डिस्टेंस डिपेंडेंट नहीं होता, यानी कि ए के केस में माइनस एम जितना नुकसान पहुंचा रहा होगा उतना ही नुकसान सी के केस में उसका माइनस एम कर रहा होगा, यानी ए और सी को हम माइनस एम के बेस पे डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। अब हम बात करेंगे माइनस आई की। चूंकि ए में माइनस आई ज्यादा डोमिनेंट है क्योंकि यहाँ नाइट्रो ग्रुप इस carbocation के ज्यादा पास है, जबकि सी में माइनस आई इफेक्ट कम हो जाएगा क्योंकि नाइट्रो ग्रुप इस carbocation के साथ ज्यादा डिस्टेंस पे है। ऐसी कंडीशन में इन दोनों में मेसोमेरिक टाई गया था, माइनस आई के बेस पर सी carbocation में कम नुकसान हुआ है, यानी सी carbocation जो होगा वो ए से ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर सेकंड में जी की जगह पर तीन ग्रुप नाइट्रो, सीएन और कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो सकते हैं। इन तीनों ही ग्रुप में अगर सिमिलरिटी की बात करें, ये माइनस आई और माइनस एम वाले इफेक्ट होते हैं। क्योंकि माइनस एम डोमिनेंट होता है इसलिए हमने यहाँ पे माइनस एम ही कंसिडर करा है। ये तीनों ग्रुप की जो माइनस एम की प्रायोरिटी होती है या इनकी जो पावर होती है वो डिफरेंट होती है, जिसमें से नाइट्रो ग्रुप का माइनस एम सबसे डोमिनेंट होता है, फिर सीएन का माइनस एम आता है और सबसे कम कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है। अब माइनस एम इफेक्ट क्या करेगा, इसमें से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा, जिस कारण से इस carbocation में इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो जाएगी और इसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब ये तीनों ही carbocation को नुकसान पहुंचाएंगे। सबसे ज्यादा नुकसान नाइट्रो ग्रुप पहुंचाएगा, सबसे कम कार्बोक्सिलिक ग्रुप पहुंचाएगा। इसलिए अगर इन तीनों की स्टेबिलिटी की बात करें तो इसमें सबसे ज्यादा स्टेबल थर्ड नंबर होगा, देन सेकंड नंबर और सबसे लीस्ट स्टेबल इसमें वन नंबर हो जाएगा।
इसी तरह एग्जाम्पल नंबर थर्ड में ये तीनों ग्रुप SO3H, NO2 और एल्डिहाइड, ये तीनों ही ग्रुप माइनस आई और माइनस एम की कैटेगरी के हैं। चूंकि माइनस एम डोमिनेंट होता है इसलिए इन तीनों में ही हम इसका माइनस एम इफेक्ट कंसिडर करते हैं। अगर इसके हम प्रायोरिटी की बात करें या पावर की बात करें तो नाइट्रो ग्रुप का जो माइनस एम होता है वो सबसे डोमिनेंट होता है। इसके बाद हमारे पास सल्फोनिक ग्रुप का माइनस एम आता है और सबसे कम इसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप का होता है। चूंकि तीनों ही माइनस एम की कैटेगरी के हैं, तीनों ही इस carbocation में से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करके उसको डिस्टेबलाइज कर देंगे। अगर इनमें हम स्टेबिलिटी की बात करें तो इसमें सबसे ज्यादा नुकसान जो होगा वो इसमें सेकंड नंबर कंपाउंड से होगा, इसलिए सेकंड नंबर कंपाउंड सबसे लीस्ट स्टेबल होगा और सबसे कम नुकसान थर्ड नंबर कंपाउंड में होगा, इसलिए third number compound first number से ज्यादा स्टेबल होगा। नंबर सेकंड, अब मान लीजिए जी की जगह पर कोई ऐसा ग्रुप है जो प्लस आई के साथ साथ प्लस एच इफेक्ट शो करता है। ऐसी कैटेगरी में हम एल्काइल ग्रुप को कंसिडर कर सकते हैं। क्योंकि ये फ्री वैलेंसी है, अगर इस हिस्से से इसको बेंजीन से जोड़ोगे तो ये वाला कार्बन इसमें बेंजाइलिक कार्बन बनेगा और प्लस एच इफेक्ट के लिए इस बेंजाइलिक कार्बन पर कम से कम एक एच प्रेजेंट होना चाहिए। चूंकि ऐसे ग्रुप प्लस एच और प्लस आई के थ्रू इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट होने के कारण ऐसे ग्रुप carbocation की जो डेफिशिएंसी होती है उसको कम कर देते हैं। इलेक्ट्रॉन को सप्लाई करने से वो कम इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाता है, इस कारण से उसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। इसको प्रीवियस वीडियो लेक्चर से कोरिलेट करने के लिए इन ग्रुप को हम वन नंबर, टू नंबर और थ्री नंबर की मार्किंग दे देते हैं। क्योंकि इसमें प्लस एच के साथ साथ प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट होता है। अगर हम प्लस आई की बात करें, ये मास पर डिपेंड करता है, कार्बन की संख्या पर डिपेंड करता है, तो इन तीनों में से सबसे ज्यादा प्लस आई इफेक्ट थर्ड का होगा क्योंकि इसमें कार्बन की संख्या ज्यादा है, और सबसे कम वन का होगा, इसमें कार्बन की संख्या सबसे कम है। अगर हम प्लस एच की बात करें, प्लस एच इफेक्ट डिपेंड करता है इस बेंजाइलिक कार्बन पर कितने हाइड्रोजन प्रेजेंट है, कितने एच एटम प्रेजेंट है। चूंकि ये एच एटम अल्फा हाइड्रोजन कहलाते हैं, इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन है, इसमें दो अल्फा हाइड्रोजन है और इसमें एक अल्फा हाइड्रोजन है। इस कारण से जो प्लस एच की प्रायोरिटी होगी वो एक में सबसे ज्यादा होगी क्योंकि इसमें तीन अल्फा एच है, जबकि तीसरे नंबर कंपाउंड की या ग्रुप की सबसे कम होगी क्योंकि इसमें केवल एक अल्फा हाइड्रोजन है। अब इन दोनों से बिल्कुल अपोजिट रिजल्ट आ रहे हैं। प्लस आई को माने तो ये इफेक्ट सबसे ज्यादा हेल्प करेगा क्योंकि इसका प्लस आई इफेक्ट ज्यादा है। अगर प्लस एच की माने तो ये इफेक्ट सबसे कम हेल्प करेगा और सबसे ज्यादा ये हेल्प करेगा। तो इन दोनों में से हम कैसे डिसाइड करेंगे? तो प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने ये भी देखा था कि इन दोनों में जो प्लस एच इफेक्ट होता है वो प्लस आई इफेक्ट से ज्यादा डोमिनेंट होता है। इसका मतलब हम जो प्लस एच का रिजल्ट आ रहा है उसको ही कंसिडर करेंगे। Example number four, example number four में पहले तीन कंपाउंड में सी एच थ्री ग्रुप की पोजीशन वेरी कर रही है और चौथे में C H three group absent है। चूंकि इस एग्जाम्पल में एल्काइल ग्रुप की फॉर्म में मिथाइल ग्रुप लिया गया है, अगर मिथाइल ग्रुप के इफेक्ट की बात करें तो इसमें प्लस एच के साथ साथ प्लस आई इफेक्ट होता है और दोनों में से प्लस एच इफेक्ट डोमिनेंट होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्लस आई इफेक्ट की।
ये इफेक्ट कंपाउंड ए में भी होगा, बी में भी होगा और सी में भी होगा। डी में ये ग्रुप एब्सेंट होने के कारण ये इफेक्ट पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये इफेक्ट भी डिस्टेंस डिपेंडेंट है, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, इसलिए ऑर्थो में सबसे ज्यादा होगा, फिर मेटा में कम हो जाएगा और पैरा में सबसे कम होगा। इसी तरह अगर हम प्लस एच की बात करें, प्लस एच ए में भी लगेगा, बी में नहीं लगेगा और सी में भी लगेगा। अब यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि बी में सी एच थ्री ग्रुप होते हुए भी इसमें प्लस एच इफेक्ट शो नहीं हो रहा। इसका रीजन यही है कि जो हमने मेसोमेरिक में अभी एक्सप्लेन किया था, कोई भी दो ग्रुप एक दूसरे की मेटा पोजीशन पे है तो वो ना तो अपना मेसोमेरिक इफेक्ट ऑपरेट कर पाते और ना ही अपना हाइपर कंजुगेशन ऑपरेट कर पाते। हाँ, इन दोनों का इफेक्ट बेंजीन तक डेफिनेटली ऑपरेट होता है, बट एक दूसरे को ये इफेक्ट नहीं कर पाते। दूसरा, इसको हम इस तरह से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है, अभी हमने देखा था ये बेंजीन रिंग में माइग्रेट करता है और बेंजीन रिंग में ये दो ऑर्थो और पैरा पे माइग्रेट करता है। चूंकि एक कंडीशन में इस सी एच थ्री के सामने वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है, इसलिए ये सी एच थ्री अपना प्लस एच इफेक्ट शो करता है। इसी तरह कंडीशन सी में इस सी एच थ्री के सामने ये पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है, इसलिए सी एच थ्री ग्रुप अपना प्लस एच इफेक्ट शो करता है। चूंकि बी में ये पॉजिटिव चार्ज इस सी एच थ्री के एडजेसेंट वाले कार्बन पर जनरेट नहीं होता, इसलिए सी एच थ्री ग्रुप इसमें अपना हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट शो नहीं कर सकता। तो इन एग्जाम्पल में ये सी एच थ्री ग्रुप करेगा क्या? ये C H three group electron donating effect show करेगा, जिससे carbocation को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। इसका मतलब ये है कि पहले तीन carbocation में मदद करने के लिए C H three group present है, जबकि चौथे नंबर carbocation में C H three group absent है। इसलिए इन चारों में एक चीज तो कंफर्म हो गई कि अगर स्टेबिलिटी की बात की जाएगी तो फोर्थ नंबर यानी डी नंबर का carbocation सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल होगा। अब बात करते हैं पहले तीन की। पहले तीन में अगर बात की जाए तो इसमें दो इफेक्ट हेल्प कर रहे हैं, इसमें दो इफेक्ट हेल्प कर रहे हैं, इसमें केवल एक इफेक्ट हेल्प कर रहा है, यानी इन तीनों में से अब बी जो होगा वो लेस स्टेबल होगा। इसी तरह अब बात करते हैं ए और सी की। ए और सी में प्लस एच इफेक्ट प्रेजेंट है और दोनों में ही प्लस एच इफेक्ट जो होगा वो डिस्टेंस इंडिपेंडेंट होगा, यानी ए में जितना प्लस एच वर्क करेगा उतना ही प्लस एच सी में वर्क करेगा, यानी ए और सी को आप प्लस एच के बेस पे डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। इसलिए इन दोनों में इसका प्लस आई इफेक्ट को कंसिडर करना पड़ेगा। चूंकि ए में प्लस आई इफेक्ट ज्यादा है क्योंकि C H three group carbocation के नजदीक है, जबकि सी में प्लस आई इफेक्ट कम हो जाएगा क्योंकि C H three group carbocation से ज्यादा दूरी पे है। इसलिए ए और सी में प्लस एच कॉमन चला गया और ए ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि इसका प्लस आई इफेक्ट डोमिनेंट होगा। तो जो ओवरऑल स्टेबिलिटी आएगी वो A then C B D होगी। एग्जाम्पल नंबर फाइव, इस एग्जाम्पल में हमारे पास carbocation पर डिफरेंट टाइप्स के अल्काइल ग्रुप दिए गए हैं। कॉमन चीज क्या है, ये सभी पैरा पोजीशन पर प्रेजेंट है।
किसी भी अल्काइल ग्रुप में दो टाइप के इफेक्ट शो हो सकते हैं, प्लस आई और plus H. Plus I effect सभी तरह के अल्काइल ग्रुप में शो होता है। प्लस एच के लिए हमको दो टाइप की कंडीशन को फुलफिल करना होता है और इन दोनों कंडीशन को हम हाइपर कंजुगेशन के प्रीवियस वीडियोस में डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं। इसके लिए दो रिक्वायरमेंट रहती है। पहली चीज तो ये, बेंजाइलिक कार्बन पर कम से कम एक हाइड्रोजन या उसका आइसोटोप होना चाहिए, यानी कि बेंजीन के रिस्पेक्ट में जो एडजेसेंट कार्बन होता है इस कार्बन पर कम से कम एक हाइड्रोजन या उसका आइसोटोप प्रेजेंट होना चाहिए और इस बेंजाइलिक कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होना चाहिए। अगर इन दोनों कंडीशन को देखें तो दोनों कंडीशन पहले तीन में ही फुलफिल हो रही है। पहले तीन में यहाँ पर तीन हाइड्रोजन प्रेजेंट है, यहाँ दो प्रेजेंट है, यहाँ एक प्रेजेंट है, जबकि डी में यहाँ हाइड्रोजन एब्सेंट है। इसलिए हम एक चीज ये कह सकते हैं, चूंकि ये अल्काइल ग्रुप है और सभी तरह के अल्काइल ग्रुप में प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट होगा, जो कि ए में भी होगा, बी में भी होगा, सी में होगा और डी में होगा। इसी तरह अगर प्लस एच की बात करें तो ये इफेक्ट केवल ए में, बी में और सी में होगा, डी में ये इफेक्ट प्रेजेंट नहीं होगा। अब ये दोनों इफेक्ट क्या करेंगे? दोनों इफेक्ट इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके carbocation की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कंपाउंड नंबर डी यानी carbocation डी में सिर्फ एक हेल्प हो रही है, जबकि सी में, बी में और ए में दो दो ग्रुप हेल्प कर रहे हैं। इसका मतलब इन चारों में से एक चीज तो कंफर्म हो गई, जो डी नंबर का carbocation है वो सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल होगा। अब बात करते हैं ए, बी और सी की। चूंकि इसमें दोनों इफेक्ट प्रेजेंट है और plus H effect plus I से डोमिनेंट होता है और तीनों में ही प्लस एच इफेक्ट प्रेजेंट है, इसलिए हम इसमें प्लस आई को कंसिडर ही नहीं करेंगे। प्लस एच के बेस पे हम आंसर निकालेंगे। और जो प्लस एच इफेक्ट होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ अल्फा एच के। चूंकि इसमें तीन अल्फा एच है, यहाँ पर दो अल्फा एच है और यहाँ पे एक अल्फा एच है, इसका मतलब ए में हाइपर कंजुगेशन सबसे ज्यादा होगा, बी में थोड़ा ये कम हो जाएगा और सी में सबसे कम होगा, जबकि डी में ये प्रेजेंट ही नहीं होगा। इसका मतलब ये है सबसे ज्यादा स्टेबल इसमें ए होगा जिसमें प्लस एच ज्यादा है, फिर बी होगा, देन सी होगा और सबसे लीस्ट स्टेबल डी होगा। एग्जाम्पल नंबर सिक्स, इस Benzyl Carbocation की पैरा पोजीशन पर एक में सी एच थ्री प्रेजेंट है, दूसरे में सी डी थ्री प्रेजेंट है। पहले हम इन दोनों ग्रुप को आपस में डिस्टिंग्विश करते हैं। इसके लिए इस पॉजिटिव चार्ज को जब बेंजीन में माइग्रेट करते हैं तो ये पॉजिटिव चार्ज बेंजीन में तीन जगह पे माइग्रेट होता है, दो ऑर्थो पे और एक पैरा पे। चूंकि इस सी एच थ्री के एडजेसेंट पोजीशन पर पॉजिटिव चार्ज है और इसमें सी डी थ्री की एडजेसेंट कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब ये सी एच थ्री और ये सी डी थ्री अब अपना प्लस एच इफेक्ट शो कर सकते हैं। और कोई भी अल्काइल ग्रुप होगा तो उसमें हमेशा प्लस आई तो होगा ही होगा। अब इन दोनों ग्रुप को आपस में डिस्टिंग्विश करते हैं। अगर हम प्लस आई इफेक्ट को कंसिडर करें तो इंडक्टिव इफेक्ट के प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा है जो हाइड्रोजन के आइसोटोप होते हैं इनमें इनका इंडक्टिव इफेक्ट यानी प्लस आई इफेक्ट मास पे डिपेंड करता है। जिसका मास ज्यादा होगा उसका प्लस आई इफेक्ट भी ज्यादा होगा। तो इन दोनों में से CD3 का मास ज्यादा होने के कारण CD3 का प्लस आई इफेक्ट CH3 से ज्यादा होगा। अगर हम प्लस एच की बात करें तो प्लस एच में हाइपर कंजुगेशन के जो प्रीवियस वीडियोस थे उसमें हमने देखा था कि अल्फा कार्बन पर जो हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम होता है उसके कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है। यानी इस केस में अगर इसको हाइपर कंजुगेशन शो करना है तो अपने कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड ब्रेक करना पड़ेगा। अगर इसको अपना हाइपर कंजुगेशन शो करना है तो इसमें कार्बन और ड्यूटेरियम का बॉन्ड ब्रेक करना पड़ेगा। चूंकि CH सिंगल बॉन्ड की स्ट्रेंथ जो होती है वो C सिंगल बॉन्ड D से कम होती है, इसलिए CH बॉन्ड जल्दी टूटेगा, इसका हाइपर कंजुगेशन ज्यादा इफेक्टिवली लगेगा। इसलिए अब हम स्टेटमेंट दे सकते हैं कि इन दोनों ग्रुप में से CH3 ग्रुप का प्लस एच इफेक्ट CD3 से ज्यादा है। अब आप खुद देखो ये दोनों इफेक्ट एक दूसरे के अपोजिट रिजल्ट दे रहे हैं। ये बोल रहा है कि जो प्लस आई इफेक्ट है वो CD3 का ज्यादा है, यानी CD3 इसमें ज्यादा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, इसलिए इन दोनों में से सेकंड नंबर का carbocation ज्यादा स्टेबल होना चाहिए। जबकि प्लस एच इफेक्ट क्या कह रहा है कि CH3 ग्रुप का प्लस एच इफेक्ट ज्यादा डोमिनेंट होगा, इसलिए इन दोनों में से फर्स्ट ज्यादा स्टेबल होना चाहिए। चूंकि अब इन दोनों के इफेक्ट एक दूसरे के अपोजिट है तो ऐसी कंडीशन में हम इफेक्ट का जो प्रायोरिटी ऑर्डर है उसको कंसिडर करेंगे। चूंकि plus H effect plus I पे डोमिनेंट होता है, इसलिए इन दोनों में से carbocation जो फर्स्ट है उसमें प्लस एच डोमिनेंट होने के कारण इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी। एग्जाम्पल नंबर सेवन। अब एग्जाम्पल नंबर सेवन में carbocation में दोनों की पैरा पोजीशन पर एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट है। अब आप ये देख के बताओ इन दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है। इसमें ये जो कार्बन है ये बेंजाइलिक कार्बन कहलाएगा। अब बेंजाइलिक कार्बन में दोनों पे डायरेक्ट जुड़ा हुआ H एब्सेंट है, इसका मतलब ये है कि अब ये जो एल्काइल ग्रुप होगा इसमें दोनों में ही प्लस एच एब्सेंट होगा, क्योंकि प्लस एच इफेक्ट तभी प्रेजेंट होता है जब बेंजीन के रिस्पेक्ट में इस बेंजाइलिक कार्बन पर हाइड्रोजन प्रेजेंट हो या उसका आइसोटोप प्रेजेंट हो, इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp3 हो। तो इसमें यहां पर H या D प्रेजेंट नहीं है, इसलिए दोनों ही केस में प्लस एच इफेक्ट एब्सेंट होगा। अब क्या प्रेजेंट होगा इसमें? अब इसमें सिर्फ और सिर्फ प्लस आई इफेक्ट ही प्रेजेंट होगा जो दोनों ही केस में होगा। चूंकि इसमें ड्यूटेरियम इन्वॉल्व है और इसका प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, इसलिए इन दोनों में से इसका प्लस आई इफेक्ट डोमिनेंट होगा। चूंकि प्लस एच एब्सेंट है और प्लस आई के बेस पे इसमें ज्यादा हेल्प होगी, ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, इसलिए इन दोनों में से जो सेकंड नंबर का carbocation है इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी। केस नंबर थर्ड, अब मान लीजिए हमारे पास जी कोई ऐसा ग्रुप है जो माइनस आई के साथ साथ प्लस एम इफेक्ट शो करता है, जैसे O H, O M E, nitroso amide group. तो इनमें से कोई भी एक ग्रुप को हम इन तीन स्ट्रक्चर में एज्यूम कर सकते हैं, जैसा एग्जांपल नंबर एट में किया गया है। यहाँ पे हमने OMe ग्रुप को लिया है और ये टोटल तीन तरह के carbocation है। अगर हम OMe ग्रुप के रिस्पेक्ट में बात करें, जैसा अभी हमने डिस्कस किया था कि OMe ग्रुप में प्लस एम के साथ साथ माइनस आई इफेक्ट होता है, इसमें प्लस एम इफेक्ट डोमिनेट होता है। अगर हम माइनस आई की बात करें तो माइनस आई इफेक्ट इसमें ऑर्थो में, मेटा पे और पैरा में तीनों कंडीशन में होगा। ऑर्थो में ये सबसे ज्यादा होगा, मेटा में थोड़ा ये कम हो जाएगा, पैरा में और भी कम हो जाएगा। अगर हम प्लस एम इफेक्ट की बात करें तो ये ऑर्थो में होगा, मेटा पे नहीं लग पाएगा और पैरा में होगा, और ये मेसोमेरिक इफेक्ट डिस्टेंस इंडिपेंडेंट होगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये नोट करने वाली है, अगर कोई ग्रुप माइनस आई के साथ साथ प्लस एम इफेक्ट शो करता है, जैसे OMe ग्रुप, तो ये प्लस एम के थ्रू तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं और carbocation की हेल्प करते हैं, जबकि माइनस आई के थ्रू इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लेते हैं और carbocation को नुकसान पहुंचाते हैं। चूंकि इसमें प्लस एम डोमिनेंट होता है, इसलिए इसमें हम प्लस एम को डोमिनेंट मान के इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। तो इन तीनों में बी जो होगा सबसे लीस्ट स्टेबल होगा, क्योंकि इसमें प्लस एम इफेक्ट की मदद नहीं मिल पाएगी, जबकि ए और सी में प्लस एम इफेक्ट डोमिनेंट है और मदद भी मिल पा रही है। इसलिए अब ए और सी में हमको दूसरा इफेक्ट देखना पड़ेगा, क्योंकि ए और सी का ये जो प्लस एम इफेक्ट होगा ये डिस्टेंस इंडिपेंडेंट होगा, यानी ए में जितना OMe प्लस एम से मदद करेगा उतनी ही हेल्प सी में OMe ग्रुप करेगा। अब इन दोनों में हमको देखना पड़ेगा माइनस आई, चूंकि माइनस आई नुकसान पहुंचा रहा है और ए में OMe ग्रुप इस carbocation के पास में है तो नुकसान इसमें ज्यादा होगा, जबकि सी में ये OMe ग्रुप carbocation से दूर होने के कारण इसमें नुकसान कम होगा। यानी ए और सी में प्लस एम टाई चला गया और माइनस आई के बेस पे इसमें जो सी होगा उसकी स्टेबिलिटी ए से ज्यादा आ जाएगी और सबसे कम इसमें बी हो जाएगा। अब मान लो इस एग्जांपल में हम एक और carbocation यानी Benzyl Carbocation को कंसिडर कर लेते हैं, जिसको हम डी मान लेते हैं। अगर इस डी को इन तीनों के साथ कंपेयर करें तो डी में ना तो फायदा हो रहा है और ना ही नुकसान हो रहा है, क्योंकि इसमें OMe ग्रुप एब्सेंट है, जबकि बी में सिर्फ नुकसान हो रहा है, जबकि सी और ए में मेसोमेरिक से फायदा हो रहा है और माइनस आई से नुकसान हो रहा है। तो बी carbocation में OMe प्रेजेंट है जो कि मेटा पोजीशन पे है, इसलिए इसका माइनस आई इफेक्ट होगा। ये इलेक्ट्रॉन को खींचकर carbocation में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज कर देगा, इसलिए अगर इन दोनों को आपस में कंपेयर किया जाए तो डी की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। अगर अब इन चारों को कंसिडर किया जाए तो जो ओवरऑल स्टेबिलिटी आएगी उसमें सबसे ज्यादा स्टेबल सी हो जाएगा, देन ए, देन डी और सबसे लीस्ट बी हो जाएगा।
एग्जाम्पल नंबर नाइन, यहाँ पे carbocation के रिस्पेक्ट में पैरा पोजीशन पर OH और OMe ग्रुप प्रेजेंट है। अगर हम OMe ग्रुप की बात करें तो इसमें माइनस आई के साथ प्लस एम इफेक्ट होगा। अगेन इसमें plus M effect minus I पर डोमिनेट होगा। इसी तरह अगर OH ग्रुप के रिस्पेक्ट में बात करें तो इसमें माइनस आई के साथ साथ OH का प्लस एम इफेक्ट होगा, इसमें भी plus M effect minus I से डोमिनेट होगा। अगर इन दोनों ग्रुप को आपस में कंपेयर करें और प्लस एम की बात करें तो जो OH ग्रुप है उसका plus M effect OMe group से ज्यादा होता है। इसके बेस पर OH ग्रुप इसमें इलेक्ट्रॉन को ज्यादा डोनेट करेगा, जबकि OMe ग्रुप उतना डोनेट नहीं करेगा। यानी ज्यादा इलेक्ट्रॉन आने के कारण ये बेंजीन रिंग इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगी, जिस कारण से carbocation इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल बन जाएगा। कंडीशन नंबर फोर, अगर जी की जगह पर हेलोजन रखे गए हैं तो हमारे पास ये हेलो डेरिवेटिव्स हो जाएंगे। जैसे एग्जांपल नंबर टेन में यहाँ पे चार carbocation हैं, जिसमें पहले तीन में हेलोजन की पोजीशन डिफर कर रही है और चौथे में हेलोजन प्रेजेंट ही नहीं है। अगर हेलोजन के केस की बात करें, चूंकि इस पे लोन पेयर प्रेजेंट है, इसलिए मेसोमेरिक इफेक्ट की कैटेगरी के अकॉर्डिंग ये अपना प्लस एम इफेक्ट शो कर सकता है। और हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा होती है, इसलिए इनमें माइनस आई भी होता है और दोनों में माइनस आई जो होता है इनमें डोमिनेट हो जाता है। अगर इसके बेस पे बात करें तो जो माइनस आई होगा वो इसमें ए, बी और सी में ऑपरेट होगा, जबकि डी में हेलोजन एब्सेंट होने के कारण माइनस आई ऑपरेट नहीं होगा। क्योंकि माइनस आई डिस्टेंस डिपेंडेंट है, इसलिए वो सबसे ज्यादा ऑर्थो में होगा, फिर मेटा में थोड़ा कम हो जाएगा और पैरा में बहुत ज्यादा कम हो जाएगा। अब ये माइनस आई इफेक्ट क्या करेगा? माइनस आई इफेक्ट इस carbocation में से इलेक्ट्रॉन को विड्रोल करेगा, यानी सबसे ज्यादा वो ऑर्थो में विड्रोल करेगा, फिर मेटा में विड्रोल करेगा और उसके बाद सबसे कम पैरा में विड्रोल करेगा। इसका मतलब ये हुआ पहले तीन carbocation में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हेलोजन के थ्रू विड्रोल करने के कारण ये तीनों ही अनस्टेबल हो जाएंगे, जबकि जो डी नंबर का carbocation होगा इसमें हेलोजन एब्सेंट है, इसलिए इन चारों में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो एक चीज तो कंफर्म हो गई कि डी जो होगा वो इसमें मोस्ट स्टेबल होगा। अब बात करते हैं ए, बी और सी में। चूंकि ए में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा विड्रोल हो रही है, इसलिए इन तीनों में अगर कंपैरिजन करें तो सी सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, देन बी होगा और सबसे लीस्ट स्टेबल ए हो जाएगा। Condition number five, steric inhibition of resonance, जिसे हम एस I R effect कहते हैं। किसी भी मॉलिक्यूल या आयन में स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण अगर रेजोनेंस पॉसिबल नहीं हो पाता, ऐसे इफेक्ट को हम एस I R effect कहते हैं। इसको हमने डिटेल में सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन किया है। एग्जाम्पल नंबर इलेवन में मेंशन ए और बी carbocation में सबसे बड़ा डिफरेंस इस आइसोप्रोपाइल ग्रुप की पोजीशन का है। ए में ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप ऑर्थो पोजीशन पर प्रेजेंट होते हैं, जबकि बी में ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप मेटा पोजीशन पर प्रेजेंट होते हैं। बट ए में तीन बल्कि ग्रुप एक साथ होने के कारण इसमें हिंड्रेंस डेवलप हो जाता है और इस कारण से इसका ये जो बॉन्ड होता है इस हिंड्रेंस से बचने के लिए रोटेट कर लेता है।
इससे होगा क्या, यहाँ के जो पी ऑर्बिटल होंगे वो और इस कार्बन के जो पी ऑर्बिटल होंगे वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं रह पाते, इसलिए अब ये जो पॉजिटिव चार्ज होगा बेंजीन के प्लस एम से स्टेबलाइज नहीं हो पाता। यानी कि अगर हम प्लस एम की बात करें तो इसमें बेंजीन का प्लस एम वर्क नहीं करेगा और इसमें बेंजीन का प्लस एम वर्क करेगा। इसमें वर्क क्यों करेगा? क्योंकि इसमें हिंड्रेंस जो है इस ऑर्थो पोजीशन पर डेवलप नहीं हो पाएगी, क्योंकि ऑर्थो पोजीशन पर स्मॉल ग्रुप यानी एच प्रेजेंट होंगे, जिस कारण से इसमें हिंड्रेंस डेवलप नहीं होगी। चूंकि बेंजीन का प्लस एम carbocation की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करता है, इसलिए अगर इन दोनों कंपाउंड या carbocation की आपस में स्टेबिलिटी का कंपैरिजन करें तो कंपाउंड बी की स्टेबिलिटी ए से ज्यादा आएगी। तो किसी भी मॉलिक्यूल या आयन में जब हिंड्रेंस के कारण उसमें किसी ग्रुप का मेसोमेरिक इफेक्ट वर्क ना कर पाए, इसको हम स्टेरिक इनहिबिशन ऑफ रेजोनेंस यानी एसआईआर कहते हैं। यानी कि इसमें जो carbocation ए था वो एसआईआर के कारण लेस स्टेबल हो गया है। जब हम लोग एसिड और बेस को डिस्कस करेंगे, उसके वीडियोस अपलोड करेंगे, उस वक्त आपको एसआईआर का एक सेपरेट वीडियो मिलेगा जिसको हम लोग आपस में डिस्कस करेंगे। तो गाइज आई होप इस वीडियो लेक्चर के थ्रू आपने Benzyl Carbocation को किस तरह से स्टेबलाइज कर सकते हैं, उसके डिफरेंट फैक्टर्स क्या हैं, ये बहुत अच्छे से समझा होगा। अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग 1,2 शिफ्ट यानी carbocation के रीअरेंजमेंट को डिस्कस करेंगे।